नमस्कार, लाइव टाइम्स टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूँ राजीव चौहान और राजधानी अपडेट लेकर मैं आपके सामने आया हूँ। तो पूरे दिन भर में क्या विशेष रहा है, ये पूरी जानकारी जो है आपको इस लाइव स्ट्रीम के माध्यम से देने की पूरी कोशिश करेंगे और आपको बताएँगे और आपको अपडेट रखेंगे कि आज पूरे दिन भर में शिमला में या पूरे शिमला जिला की अगर हम बात करें उसमें क्या विशेष रहा है। तो चलिए सबसे पहले हम आपको बता देंगे कि आज जो है ईवीएम पर जो है सियासत गरमाने यहाँ पर शुरू हो चुकी है और आरोप और प्रत्यारोप का जो है सिलसिला लगातार जारी है। अभी जो है चुनाव, आपको बता दें कि अभी चुनाव का रिजल्ट आठ तारीख को आना है और उससे पहले अब जो है ईवीएम पर जो है काफ़ी बड़े सवाल उठाए जा रहे हैं, यानी कि विपक्ष द्वारा सवाल उठाए जा रहे हैं ईवीएम से छेड़छाड़ छेड़छाड़ करने के लिए। और इसी के साथ साथ जो है सत्ता पक्ष का ये कहना है कि कांग्रेस को अपनी हार दिख रही है और जब हार दिखती है तो ईवीएम पर जो है सवाल उठने शुरू हो जाते हैं। तो ये आरोप और प्रतिरोप का सिलसिला लगातार जारी है। आपको बता दें कि मीडिया प्रभारी कांग्रेस के नरेश चौहान ने आज कहा कि जिस तरह से ईवीएम के साथ छेड़छाड़ जो अन्य जो राज्यों में यहाँ पर हुई है तो हिमाचल प्रदेश में भी जो इसका खतरा है। इसी के लिए जो है कांग्रेस के जो कार्यकर्ता है उनके द्वारा स्ट्रांग रूम के सामने तंबू लगाने की बात की गई है, जहाँ पर कांग्रेस कार्यकर्ता द्वारा तंबू यहाँ पर लगाए गए हैं। और ऐसे में ही जो है गणेश दत्त जो भाजपा के जो नेता हैं उनका ये कहना है कि कांग्रेस ने अपनी हार मान ली है और जब उनको हार यहाँ पर देखने को मिल रही है तो उससे पहले ये आरोप ईवीएम पे जो है पहले से ही जो है कांग्रेस की एक नीति बन के आई है कि अगर वो हारती है तो ईवीएम को दोष यहाँ पर बनाती है। और ये भी कहा कि ईवीएम पे किसी तरह से कोई भी छेड़छाड़ नहीं हो सकती है और ना ही कोई अधिकारी ना ही कोई नेता यहाँ पर कर सकता है, तो केवल कांग्रेस जो भ्रम फैलाने की यहाँ पर बात कर रहे हैं। इसके साथ साथ गणेश दत्त ने यह भी कहा कि जो कांग्रेस ने कांग्रेस के कार्यकर्ताओं द्वारा कुछ जगह स्ट्रांग रूम की अगर बात करें, ईवीएम जहां ईवीएम और वीवीपैट की मशीनें जहां पर रखी है उसके बाहर तंबू लगा दिए हैं, तो उसको लेकर चुनाव आयोग से शिकायत करने वाले हैं। पिछले कल इनकी बैठक यहां पर हुई है और बैठक के बाद ये निर्णय लिया है कि जिस तरह से कांग्रेस के जो लोग हैं जहां पर स्ट्रांग रूम बनाया है उसके बिल्कुल सामने तंबू लगाकर यहाँ पर वहाँ पर बैठे हुए हैं और इससे चुनाव आयोग से शिकायत करने की यहाँ पर बात की जा रही है। और इन्होंने ये भी आरोप लगाए हैं कि लोगों को भ्रमित करने का जो है काम कांग्रेस कर रही है। तो ईवीएम पे जो है सियासत गरमा रही है और आरोप और प्रत्यारोप का सिलसिला लगातार जारी है। तो आज ये शिमला में जो इसको लेकर बात करें भाजपा की, बात करें कांग्रेस की, दोनों तरफ से बयानबाजी हुई है।
इसी के साथ साथ अब आपको बता दें कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की अगर हम बात करें तो अब हिमाचल प्रदेश के चुनाव के बाद अब वो गुजरात में जो है चुनाव प्रचार के लिए यहाँ पर गए हैं और इसमें आपको बता दें कि अनुराग ठाकुर को भी जो है यहाँ पर जो स्टार प्रचारक के रूप में और जयराम ठाकुर को भी जो है स्टार प्रचारक के रूप में गुजरात भेजा गया है और जहाँ पर सरकार, केंद्र सरकार की जो योजना है और अन्य जो चीज़ें यहाँ पर विकास के काम हुए हैं उनको लेकर लोगों के बीच में जाएंगे, जनसभा को संबोधित करेंगे। तो मुख्यमंत्री अब जो है चुनाव गुजरात में जो है चुनावी प्रचार के लिए चले गए हैं। इसी के साथ साथ आपको बता दें कि राजधानी राजधानी में 10 लाख की चोरी का मामला सामने आया है और आपको बता दें कि उपनगर टूटू में ये मामला सामने आया है जिसमें 10 लाख की चोरी का अंजाम दिया है और चोरों ने घर में रखे सोने के गहने, सामान और नकदी पर जो है हाथ साफ किया है। और आपको ये भी जानकारी दे दें कि जिस तरह से सूचना यहाँ पर मिली है कि 12 दिन से ये कमरा बंद था और जो व्यक्ति यहाँ पर काम करता था वो और वो किसी काम से बाहर यहाँ पर गया था और ये पावर हाउस के समीप जो है न्यू टूटू में किराए के मकान में रहता था जो बारह दिन से बाहर था। और कुछ जब मकान मालिक ने देखा कि मकान का जो कमरे का जो ताला है टूटा है तो तुरंत उस व्यक्ति को सूचना दी और सूचना मिलते ही जो व्यक्ति जब घर पहुंचा तो 10 लाख की चोरी जो है लगभग यहाँ पर हुई है, जिसमें आपको बता दें कि कुछ नकदी यहाँ पर है, कुछ सोने के आभूषण यहाँ पर हैं और अन्य सामान भी जो है यहाँ पर चोरी हुआ है। तो ये घटना हुई है, हालांकि पुलिस ने एक्शन ले लिया है, जिन पर जो शक है उन पर जो है पूछताछ भी यहाँ पर की जा रही है। और आए दिन खासतौर पर अगर सर्दियों की अगर हम बात करें तो सर्दियों में इस तरह के मामले जरूर सामने आते हैं और चोरी का जो मामले सामने यहाँ पर आते हैं, क्योंकि अधिकतर जो लोग हैं स्कूल की छुट्टियां होने के बाद अपने घरों को चले जाते हैं और ऐसे में अपने घर यहाँ पर बंद रहते हैं, तो चोरी के जो मामले काफ़ी सामने आते हैं। तो लगभग 10 लाख चोरी का जो मामला यहाँ पर सामने आया है और उपनगर टूटू यानी कि हम कह सकते हैं कि पावर हाउस के पास जो है ये घटना सामने यहाँ पर आई है और इसके लिए जो है टीमें गठित कर दी गई है और इसमें एफआईआर भी यहाँ पर दर्ज कर दी गई है और इस पे देखना होगा कि क्योंकि पहले भी जो है टूटू के आसपास काफ़ी सारी चोरी यहाँ पर हो चुकी है। इसी के साथ साथ आपको बता दें कि जो प्रभारी है और महासचिव जी सचिव भी है कांग्रेस के राजीव शुक्ला, कल जो हिमाचल प्रदेश के कांग्रेस के उम्मीदवार के साथ बैठक करेंगे। यानी कि जितने भी जो ये बैठक जो है वर्चुअली यहाँ पर होगी, जूम ऐप के द्वारा ये बैठक यहाँ पर की जाएगी और सभी से राय मशवरे लेने की यहाँ पर बात जो सामने यहाँ पे आ रही है। और साथ ही साथ ये भी ये भी दावा है कि अगर कांग्रेस की सरकार आएगी तो मुख्यमंत्री का चेहरा आ, कौन होगा, इस पर भी जो चर्चा यहाँ पर की जाएगी, किस तरह से जो अन्य चीज़ें यहाँ पर सामने होगी और EVM की खास ऊपर EVM का पहले भी आपको बता दें कि EVM की जो जो सुरक्षा है उसको लेकर निगरानी की जरूरत के जो टिप्स भी यहाँ पर देंगे। तो कल साढ़े ग्यारह बजे जूम के माध्यम से जितने भी जो अट्ठासठ के अट्ठासठ उम्मीदवार हैं उनके साथ साढ़े ग्यारह बजे ये वर्चुअल तौर पर जो एक वर्कशॉप भी होगी और एक मीटिंग भी यहाँ पर ली जाएगी। तो इसी के साथ साथ हिमाचल प्रदेश में भाजपा के सरकार के खिलाफ जो है जन आक्रोश भी है, प्रदेश में सत्ता परिवर्तन की लहर भी है। इस चुनाव को कांग्रेस ने जो है लगातार इसको बढ़ा रही है और लोगों के बीच में जा रही है और जितने भी अट्ठासठ के अट्ठासठ उम्मीदवार है और ये भी कहा जा रहा है कि जिस तरह से भाजपा के ऊपर आरोप भी यहाँ पर लग रहे हैं कि अन्य राज्य की बात करें तो वहाँ पर खरीद फरोख्त की यहाँ पर बात है, तो शायद हो सकता है कि इस इसको लेकर भी जो है यहाँ पर चर्चा की जा सके। इसी के साथ साथ आपको बता दें कि एमटीबी साइकिल की अगर बात करें, माउंटेन बाईसाइकिल की अगर बात करें तो एक दिवसीय यहाँ पर आयोजित यहाँ पर की जाएगी जो शिमला में यहाँ पर आयोजित की जाती है। और एमटीबी द्वारा जो है पहले भी काफ़ी बड़ी जो राइड्स यहाँ पर करवाई जाती हैं, बड़े बड़ी प्रतियोगिता यहाँ पर करवाई जाती है। तो ऐसे में शिमला हिल्स विंटर चैलेंज 2022 का जो है आगाज़ यहाँ पर होगा। 27 तारीख को जो है इसका आगाज़ यहाँ पर होगा और 27 नवंबर को नवबहार से शुरू होकर नवबहार पे यहाँ पर ख़त्म होगी और इसमें लगभग जो राइडर्स हैं वो 40 किलोमीटर तक की दूरी तय करेंगे। तो ये पहले भी आयोजन यहाँ पर जो है एमटीबी द्वारा यहाँ पर किया जाता है। एमटीबी शिमला हिल्स विंटर चैलेंज 2022 27 तारीख को यहाँ पर होगा। तो ये थी कुछ दिन भर की छोटी बड़ी खबरें, हमने आपको जानकारी दी। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही और ताज़ा जानकारी देखते रहिए Live Times TV. धन्यवाद।